तो दोस्तों बिल आखिर एक वन साइडेड अफेयर के बाद इंडियन टीम ने पाकिस्तान को कॉम्प्रिहेंसिवली आज हरा दिया World Cup में। आठवीं दफ़ा लगातार इंडियन टीम ने पाकिस्तान को हरा दिया, एट ज़ीरो हो चुका है अब ये टेबल। और इंडियन टीम कंप्लीट डोमिनेंस के साथ आज खेली और पाकिस्तान टीम को तीनों डिपार्टमेंट्स में आउट क्लास किया, बैटिंग, फील्डिंग, बॉलिंग और तमाम शोबों में पाकिस्तान को हरा दिया। बात करें पाकिस्तान की बैटिंग की तो बहुत बड़ा कोलैप्स हुआ था 151 पे तीन के बाद 191 पे ऑल आउट हुए। इसी तरह बॉलिंग की बात करें तो न्यू बॉल के साथ वो हमें स्पार्क देखने को नहीं मिला फास्ट बॉलर्स का। इसी तरह स्पिनर्स हमारे हमेशा से आउट ऑफ फॉर्म है। तो सवाल अभी आता है कि क्या आज का मैच फिक्स था? बहुत लोग ये सवाल कर रहे हैं कि क्या मैच फिक्स हो गया था, Zaka Ashraf India गए, टीम से मुलाकात की, तो क्या अब ये मैच फिक्स हो गया था? तो इसका जवाब है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। आज हम जो हारे हैं अपनी बुरी परफॉर्मेंसेस की वजह से हारे हैं, बुरी टेम्परामेंट की वजह से हारे हैं, बुरी बॉडी लैंग्वेज की वजह से हारे हैं, और कोई वजह नहीं है इसके हारने की। आप देख सकते हैं कि हमारी टीम अच्छी जा रही थी, 151 पे तीन आउट थे, ऑल दो हम थोड़ा सा स्लो थे वहाँ पर, हमने अच्छा स्टार्ट ले लिया था, 151 पे तीन आउट थे। उसके बाद अचानक से जो है वो कोलैप्स होता है बाबर की विकेट के बाद और टीम ऐसा लगा जैसे पैनिक कर गई। तो हमारी अपनी गलती की वजह से हम हारे हैं, हमारी बॉडी लैंग्वेज ही आज नहीं थी कि हम इंडिया से जीतने आए हैं या हम चढ़ दौड़ेंगे इंडिया पर। हम दबे दबे से रहे और अपने शेल में ही रहे, जैसे मैंने कल बात की थी, और हम शेल में ही रह गए और इंडिया जीत गया मैच। इंडिया ने हमारे बैटर्स जो उनको ऑल आउट किया 191 रन पर, और ये 191 रन इस पिच पर, इस फ्लैट ट्रैक पर कुछ भी नहीं। ये रोड थी आज अहमदाबाद में और पाकिस्तान टीम को मिनिमम 350 रन करने चाहिए थे इस पिच पे, और मैक्सिमम आप जितना मर्जी 380 390 ले जाएँ। और ये पिच ऐसी ही थी, आपको थोड़ा सा टाइम लेना था मिडल में, जो कि लिया बाबर रिजवान ने। बाबर गलत टाइम पे आउट हुए, उनके आउट होने के फ़ौरन बाद टीम कोलैप्स कर गई, पानी की तरह बहती गई टीम सारी, सब तमाम बैटर्स बह गए। और रिजवान जो थे उन्होंने भी अच्छी इनिंग्स खेली, लेकिन बहुत स्लो थे तो उस प्रेशर वो ले नहीं पाया, वो अपनी विकेट गंवा गए। फिर tail enders, lower middle order, उनसे कुछ भी ना हुआ। तो इन शॉर्ट पाकिस्तान अपनी बैटिंग की वजह से आज हारा है। फिर जब बोर्ड पे लगे 191 रन हो और पिच फ्लैट हो तो आप अपने बॉलर से क्या ही एक्सपेक्ट करेंगे। और इंडियन टीम का यही स्टार्ट था, उन्होंने लिया था कि हम जो है वो चढ़ दौड़ेंगे पाकिस्तान के बॉलर्स पर, और अटैकिंग तरीके से उन्होंने खेला क्योंकि वो अपना रन रेट मेंटेन करना चाहते थे, इंप्रूव करना चाहते थे। आज रन रेट अच्छा खासा इंप्रूव हो गया, इंडियन टीम पॉइंट्स टेबल पर नंबर वन हो गई प्लस टू रन रेट के साथ, और पाकिस्तान टीम का रन रेट प्लस जीरो पॉइंट एट से माइनस जीरो पॉइंट वन हो गया है। तो काफ़ी बड़ी हार है पाकिस्तान के लिए, बहुत बड़ा सेट बैक है। लेकिन उम्मीद हम ये करते हैं कि अभी भी टूर्नामेंट का स्टार्ट ही है, पाकिस्तान टीम में से तीन मैचेस खेले हैं, दो जीते हैं, एक हारा है। और आज की हार के बाद पाकिस्तान टीम को दोबारा ग्रुप में होना पड़ेगा, बैठना पड़ेगा, अपनी गलतियों को देखना पड़ेगा कि पाकिस्तान टीम कहाँ लैक कर रही है। बात ये थी कि लोग इस मैच को फिक्स क्यों बोल रहे हैं। लोग इस मैच को फिक्स इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन Zaka Ashraf जो है वो इंडिया पहुंचे थे और उन्होंने मैच से पहले ही पाकिस्तान टीम से मुलाकात की। और ये बहुत ही एक मैं कहता हूँ बुरी रवायत बन चुकी है, बुरी आदत बन चुकी है कि बड़े मैच से पहले कोई भी चेयरमैन लाजमी आके टीम से मिलता है। बाईस World Cup में हमने देखा रमीज़ राजा पाकिस्तान टीम से मिले फाइनल से पहले, पाकिस्तान टीम फाइनल हार गई।
तो इस वर्ल्ड कप की बात करें, तेईस वर्ल्ड कप की, Zaka Ashraf बड़े मैच से पहले पाकिस्तान टीम से मिले, पाकिस्तान टीम हार गया। डोंट नो क्या मीटिंग में ऐसी बातें होती हैं कि पाकिस्तान टीम का जो मोराल है वो डाउन हो जाता है। तो बहुत बुरी रवायत है, इसको ख़त्म करना पड़ेगा कि बड़े मैच से पहले चेयरमैन क्यों मिल रहा है टीम से। Zaka Ashraf साहब कल रात को टीम से मिले। अब पाकिस्तान ने पहले दो विन्स हासिल कर ली थी नीदरलैंड श्रीलंका के अगेंस्ट, तो Zaka Ashraf साहब ने सोचा कि मैं बड़ा बन जाता हूँ और मैं भी टीम टीम से मिल लेता हूँ ताकि मैच जीतेंगे तो मुझे क्रेडिट मिलेगा, लेकिन मैच हारे और उल्टा Zaka Ashraf पर जो है वो बुरी बातें हो रही हैं Twitter पर और उनको गालियाँ दी जा रही हैं कि वो टीम से क्यों मिले थे, उन्होंने मैच फिक्स कर लिया। तो लेकिन हकीकतन ऐसा कुछ भी नहीं है, पाकिस्तान टीम अपनी बुरी परफॉर्मेंस की वजह से आ रही है। बस ये जो मिलने जुलने का जो रवायत कायम हो गई है चेयरमैन की बड़े मैच से पहले टीम से, इसको ख़त्म करना चाहिए और players को खुद सोचना चाहिए और ख़ुद उनको अपने अंदाज से खेलना चाहिए, उन पर किसी किस्म का एक्स्ट्रा प्रेशर नहीं डालना चाहिए।